गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम बचे हुए idli ka dhokala बनाएँगे। Welcome to Dhanlaxmi home cook. देखिए, इसके लिए दो आलू और बचे हुए दो इडली, मिर्ची, प्याज, एक प्याज, एक मिर्ची कटा हुआ करी पत्ता और थोड़ा सा अदरक को घीस ले ग्रेटर में अच्छे से। एक ग्रेटर लेकर आलू को अच्छे से घिस लीजिए और उसे अच्छे से पानी से दो बार वॉश कर ले। उसमें पाउडर सा वाइट वाइट निकलता है ना, पूरा चले जाए। इस तरह से पूरा वॉश करके रेडी रखे, जैसे वीडियो में दिखा है जैसा। ऐसा चीज़ रहता है कुछ घिसने का, उससे घिस के आप रेडी रख कर सकते हो। ये बचे हुए इडली से हम लोग बच्चों के लिए अपने लिए नाश्ता जैसा बना सकते हैं। इडली भी बोर लगता है ना तो इसको idli ka dhokala है ये, ये ऐसा इडली से ढोकला बना सकते हैं। ये कटे हुए इडली, दो इडली को मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। देखिए एक बॉल हुआ है कटा हुआ इडली। अब एक कढ़ाई लेकर गरम करके ऑयल गरम करें स्टोव जलाकर। इसमें ऑयल डालकर राई और जीरा डालें। ज़ीरा, थोड़े राई दाना डाल दें और अच्छे से छिट छिट की आवाज़ आ जाए तो उसमें प्याज कटे हुए, मिर्ची, अदरक और करी पत्ता डाल के अच्छे से भुने। मेरे चैनल को देखिए और सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करें, लाइक लाइक शेयर कीजिए। अच्छा से मैं चलाए इसको। हल्दी पाउडर डालिए थोड़ा सा कलर के लिए, turmeric powder थोड़ा सा। और वो चलाने के बाद ये थोड़ा सा फ्राई होने के बाद वो जो घिसा हुआ आलू धुल धो के रखे ना आप, घिस के उसे डाल लें। अब इसको पाँच मिनट तक पकाना है क्योंकि कच्चे आलू हैं, इडली तो कुक है। पाँच मिनट तक इसे कुक होने दीजिए, आलू कच्चे हैं ना, तो उसे ढक के पाँच मिनट छोड़ दे सिम में रख के।
इसमें थोड़ा सा नमक भी मिलाना है। इडली में ऑलरेडी नमक थोड़ा सा रहता है, इसमें आलू के लिए जितना चाहिए उतना ही डालना है, कम डालें। और इसमें पाँच मिनट तक पक, पकने देना है, ढक के सिम में रख के पका ले इसको आलू को। चलाते रहना भी, क्योंकि आलू चिपकता है, बैठ जाता है ना तो। देखिए कितना जल्दी चिपक गया। हो गया ये आलू कुक हुआ। अब इसमें इडली डालें, इडली डाल दीजिए। अब इसे अच्छे से चलाएँ। इसको भी दो मिनट तक कुक करने के बाद देखिए पूरे दो मिनट के बाद ऐसा बना है। अच्छे से मिला लिए। देखिए ढोकला तैयार हो गया। ठंडे इडली से आप ऐसा बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी और अच्छा लगता है इसे ज़रूर। Thanks for watching.